तो फ्रेंड्स, जो आपको intramammary infusion दिख रही है, Azithromycin and Neomycin intramammary, जो कि आती है Mamal-AZ पाँच ग्राम में है, जो एलएमबी कंपनी की आती है। इस intramammary infusion का पशु में क्या काम है, कितनी डोज देनी चाहिए, किस तरह का यदि पशु में थनैला रोग हो जाए तो सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, पूरी डिटेल से आपको बताया जाएगा। जो इस चैनल पर भी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको सही और सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, इसके अंदर साल्ट है Azithromycin and Neomycin, जो कि Azithromycin and Neomycin broad spectrum है, जो कि gram positive and gram negative दोनों बैक्टीरिया को ये किल करने का काम करती हैं। हालांकि बैक्टीरिया को बहुत ज़्यादा किल करने, क्योंकि इसमें Azithromycin जो बैक्टीरिया को किल करती है। तो ये पशु में किस तरह की मेस्टाइटिस, यदि पशु में किसी भी तरह का मेस्टाइटिस है, यदि आप पशु के थन में स्वेलिंग आ गई है, सूजन आ गई है, दूध की जगह पानी आ रहा है या दूध कम आ रहा है थन से, इस तरह की दिक्कत हो गई है, या माइकोप्लाज्मा की यदि कोई दिक्कत है, उस तरह का मेस्टाइटिस है, या यदि आपके पशु में बैक्टीरियल मेस्टाइटिस है जो कई बार दिक्कत कर देता है दूध निकालने में, या दूध के साथ यदि थन में से छींचड़े आ रहे हैं, तो उस स्थिति में इस intramammary infusion को थन के अंदर चढ़ाया जाता है। देखो, थन में इसी तरह से यदि पशुओं की एक थन में यदि दिक्कत है तो आप एक थन में उपयोग कर सकते हैं। यदि चारों थनों में है तो चारों में, दो थनों में है तो दोनों में। यदि किसी भी तरह की यदि दिक्कत हो गई है, यदि थनैला रोग हो गया, चाहे एक्यूट मेस्टाइटिस हो, सब एक्यूट मेस्टाइटिस हो, Clinical Mastitis हो, किसी भी तरह का यदि थनैला रोग है तो उसमें आप इस intramammary infusion का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। या दूध में गिरावट आ गई है, दूध में किसी भी तरह की कोई दिक्कत है, यानी थन में से दूध में यदि कोई दिक्कत है या थन से संबंधित कोई दिक्कत हो गई है, तो उस स्थिति में आप इस intramammary infusion का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं, जो कि इस तरह की आती है। ये पाँच ग्राम की आती है, ये आराम से पशुओं के थन में चढ़ाई जा सकती है। पशुओं के थन में कोई भी intramammary infusion कैसे चढ़ाते हैं तो उसके बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा करके देख सकते हैं। कौन से चैनल पर, वेट पेट एंड केटल पर, वहाँ पर जा करके देख सकते हैं यदि आपको नहीं चढ़ाए, क्योंकि इसके आगे प्लास्टिक का कुछ भाग होता है तो आप आसानी से थन के अंदर इसको बाहर निकाल करके आप आसानी से थन में चढ़ा सकते हैं। रही बात चढ़ाना कितना है, यदि पशु में एक थन में दिक्कत आ गई है तो आप सुबह चढ़ाएं और यदि शाम को यदि दूध निकाल रहे हैं तो एक बार और चढ़ाएं। इस प्रकार से आप बारह घंटे के अंतराल में आप सुबह और शाम लगातार तीन दिन तक आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। करें कब, जब यदि थन से दूध यदि बाहर निकालें, पूरा थन से दूध निकालने के बाद में ही इस intramammary को चढ़ाएं, या थन से पानी आ रहा है तो जहाँ तक हो सकता है आपको निकालें और फिर उसमें चढ़ाएं। यदि फिर दूसरी बार यदि आप चढ़ा रहे हैं तो उस थन का जो दूध है वो अलग रखें और उस दूध को आप प्रयोग न करें, उसको आप कहीं यूज़ में न लें और उस थन में अंदर आप फिर ये intramammary infusion और चढ़ा दें। इस तरह से आप लगातार तीन दिन इसका प्रयोग कर सकते हैं।
तीन दिन के प्रयोग से ही पशु एकदम ठीक हो जाते हैं। यदि पशु में इस तरह की यदि दिक्कत हो गई है तो बहुत अच्छी है। और रही बात ये एलएमबी की है तो वैसे भी अच्छी है। और किसी भी तरह का यदि पशु में दिक्कत हो जाए मेस्टाइटिस में तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि प्रेग्नेंट पशु है, दूध दे रहा है, यदि उसमें भी यदि दिक्कत हो गई है तो प्रेग्नेंट पशुओं के थन में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, यदि थन में किसी भी तरह की कोई दिक्कत हो जाए तो। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट है उनको आप शेयर करें। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।